Friends, welcome to my YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो आपका UP Police Constable का एग्जाम होने वाला है 18 फरवरी 2024 को, उसी के जनरल हिंदी के टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं और जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस, UP Police Constable की एग्जाम डेट घोषित कर दी गई है। 18 फरवरी 2024 को एग्जाम आयोजित किया जाएगा। आप लोगों के पास सिर्फ और सिर्फ 24 दिन बचे हुए हैं। तो आज मैं आप लोगों के लिए जनरल हिंदी के कुल 75 क्वेश्चंस लेकर आया हूं। अगर आप लोगों ने इन 75 क्वेश्चंस में 70 क्वेश्चंस के सही जवाब दिए तो आप लोग समझ लीजिएगा कि जनरल हिंदी की जो आप लोगों की तैयारी है वो काफ़ी हद तक अच्छी है। तो खुद से प्रयास कीजिएगा इन सभी क्वेश्चंस के आंसर देने का। 2 से 3 सेकंड के बाद मैं आंसर क्लियर कर दूंगा। तो आज के सेशन में पहला क्वेश्चन हमारा रहेगा कि रामचरितमानस किस भाषा में लिखा गया है। ऑप्शन है आपके ब्रज, बी है भोजपुरी, सी है अवधी, डी है मागधी। रामचरितमानस किस भाषा में लिखा गया है ये आपको बताना है। देखिए रामचरितमानस जो है ना ये अवधी भाषा में लिखा गया। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। क्वेश्चन है गाइस कि खड़ी बोली का दूसरा नाम क्या है? मगही, कौरवी, हिंदुस्तानी, बघेली। खड़ी बोली का दूसरा नाम क्या है ये आपको बताना है। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। देखिए खड़ी बोली का दूसरा नाम है कौरवी। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर we की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। क्वेश्चन क्या है कि अधिकतर भारतीय भाषाओं का विकास किस लिपि से हुआ है? शारदा लिपि, खरोष्ठ लिपि, कुटिल लिपि, ब्राह्मी लिपि। अधिकतर भारतीय भाषाओं का विकास किस लिपि से हुआ है ये आपको बताना है। तो जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर डी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ब्राह्मी लिपि से हुआ है। सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए, वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है? देवनागरी लिपि किस भाषा की लिपि है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पंजाबी, बांग्ला, उर्दू, हिंदी। देवनागरी लिपि किस भाषा की लिपि है ये आपको बताना है। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर डी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। क्वेश्चन है गाइस कि छह वर्ण किसके योग से बना, ये आपको बताना है। परीक्षा में छपने वाला क्वेश्चन। अगर आप लोगों ने UP Police Constable का फॉर्म फिल किया है तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यूपी पुलिस की परीक्षा के लिए। तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर ए की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। का शासित षटकोण, का प्लस शासित षटकोण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत नहीं है? ता, ना, दा या टा।
कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत नहीं है, यह आपको बताना है। तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर डी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, टा आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चन क्या है, का वर्ण उच्चारण की दृष्टि से क्या है? का वर्ण उच्चारण की दृष्टि से क्या है? होष्ठ, कंठ, नासिक, तालु। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेंगे। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएं, कंठ आपका सही आंसर हो जाए। तो का वर्ण का जो उच्चारण है ना, ये कंठ से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण घोष है? तो यहां पर आपको घोष वर्ण की पहचान करनी है, पा, टा, दा या था। निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण घोष है, ये आपको बताना है। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। देखिए दा जो है ना, दा, ये आपका घोष वर्ण हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए, वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द शुद्ध है, ये आपको बताना है। तो आपको ये बताना है कि शीर्षक, शीर्षक की शुद्ध वर्तनी क्या होगी। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाए। शीर्षक देखिए ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। मंत्रिमंडल कैसे लिखा जाएगा ये बताइएगा, मंत्रिमंडल कैसे लिखा जाता है ये आप बताइएगा। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। मंत्रिमंडल, मंत्रिमंडल की शुद्ध वर्तनी क्या होगी? तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। मंत्रिमंडल आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, अतिथि, अतिथि की शुद्ध वर्तनी क्या होगी? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। अतिथि, देखिए अतिथि जो है ना ऐसे लिखा जाता है। ऑप्शन नंबर वी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए मंत्रिमंडल, शीर्षक और अतिथि, ये क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि आपकी परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। पूर्ति, पूर्ति की शुद्ध वर्तनी क्या होगी? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। तो देखिए पूर्ति जो है ना ऐसे लिखा जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा तेरहवां, निरसता की शुद्ध वर्तनी क्या होगी? निरसता की शुद्ध वर्तनी, तो निरसता की शुद्ध वर्तनी वर्तनी होती है नीरसता। ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये वाला क्वेश्चन देखिए काफी यूनिक क्वेश्चन है, परीक्षा में बार बार पूछा गया कि महाधन आत्मा से शब्द बनेगा, महाधन आत्मा से कौन सा शब्द बनेगा ये आपको बताना है। महाधन आत्मा से कौन सा शब्द बनेगा? तो महाधन आत्मा से महात्मा शब्द बनेगा। तो ऑप्शन नंबर वी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, क्वेश्चन क्या है कि रमाधन इज बराबर रमेश, इसमें कौन सी संधि है? दीर्घ संधि, वृद्धि संधि, गुण संधि या यण संधि? रमाधन इज रमेश, इसमें कौन सी संधि है यह आपको बताना है। तो देखिए रमेश में जो है ना गुण संधि हो जाएगी, तो ऑप्शन नंबर सी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। सेशन को शेयर कर दीजिए एक बार और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि उच्चारण का संधि विच्छेद क्या होगा? उच्चारण का संधि विच्छेद क्या होगा यह आपको बताना है।
देखिए उच्चारण की संधि विच्छेद होती है उत धन चारण, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि रसोई घर में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास, बहुप्रिय समास, द्वंद्व समास, अव्ययीभाव समास। रसोई घर में कौन सा समास है? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। रसोई घर में कौन सा समास है? आप लोगों ने देखा होगा इसमें क्या बताया जाए कि रसोई और घर, तो रसोई अलग है और घर अलग है। कर्ता ने कर्म को का, कर्ता ने कर्म को का करण के द्वारा संप्रदान के लिए आप लोगों ने बचपन में काफी बार पढ़ा होगा, इसे अगर आप लोग पढ़ लेते हैं तो इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होंगे वो आप चुटकियों में सॉल्व कर देंगे, और खासकर तत्पुरुष समास आप लोग भी चुटकियों में सॉल्व कर देंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा तत्पुरुष समास, ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। नील गाय, नील गाय में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास, अव्ययीभाव समास, कर्मधारय समास या द्विगु समास? नील गाय में कौन सा समास होगा? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दीजिए। देखिए नील गाय में हो जाएगा कर्मधारय समास, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। पीतांबर पीत है अंबर जिसका, वह अर्थात विष्णु, इसे कौन सा तत्व, इसे कौन सा समास कहेंगे? तत्पुरुष समास, अव्ययीभाव समास, कर्मधारय समास या बहुप्रिय समास? तो मैंने आप लोगों को कई बार बताया कि जब किसी वाक्य में किसी प्रसिद्ध व्यक्ति या भगवान के नाम आ जाए वहां पर बहुप्रिय समास हो जाता है। तो पीतांबर मतलब पीत है अंबर जिसका, यानी कि भगवान विष्णु, तो ऑप्शन नंबर डी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, बहुप्रिय समास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। क्वेश्चन क्या है कि चार पाई पर चादर बिछा दीजिए, वाक्य में से कौन सा कारक है? चार पाई पर चादर बिछा दीजिए, इस वाक्य में कौन सा कारक होगा ये आपको बताना। तो इसमें क्या पूछा है कि चार पाई पर चादर बिछा दीजिए, तो इसमें जो आपको देख, आप लोग देख रहे हैं इसमें जो पर लगा है ना, यही मेन है। मेन क्यों है कि इस टाइप को क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको कर्ता ने कर्म को करण से, संप्रदान को के लिए अपादान से, संबंध का के की रा रे री अधिकरण में पर। तो देखिए इसमें क्या है, चार पाई पर चादर बिछा दीजिए, तो इसमें अधिकरण कारक आ जाएगा, क्योंकि अधिकरण में पर संबोधन हे अरे ओ, तो इसमें आ जाएगा अधिकरण। तो ऑप्शन नंबर वी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। इसे आप याद कर लेंगे ना तो ये ऐसे क्वेश्चन आप चुटकियों में सॉल्व कर देंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। क्वेश्चन क्या है कि वह घर से बाहर गया, वाक्य में कौन सा कारक है? वह घर से बाहर गया, कौन सा कारक हो? इसमें देखिए जो से है ना, से कर्ता ने कर्म को करण से, कर्ता ने कर्म को करण से, तो यहां जो करण आ रहा है ना आपका करण, इसमें मुख्य जो है, मुख्य जो है वो से है, इसलिए यहां पर हो जाएगा करण कारक, ऑप्शन नंबर सी, कर्ता ने कर्म को करण से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे।
अग्नि का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? सोम, हुताशन, अचि, आलय। अग्नि का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। अग्नि का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? देखिए, अग्नि का पर्यायवाची शब्द होता है हुताशन, यानी कि ऑप्शन नंबर वी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए आप लोग को, वीडियो को लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कमल का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? जलज, पीयूष, जलधि या जलद? कमल का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? जलज, पीयूष, जलधि या जलद? तो कमल का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? कमल का पर्यायवाची शब्द होता है जलज। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। क्वेश्चन क्या है कि इंद्र का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? बाजीगर, राजराज, मधुवा, विनायक। इंद्र का पर्यायवाची शब्द क्या होगा ये आपको बताना है, जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। इंद्र का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? इंद्र का पर्यायवाची शब्द होता है मधवा। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, मधवा। पच्चीसवां क्वेश्चन क्या है कि घर का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? नग, निकेतन, इला या विहार। घर का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो घर का पर्यायवाची शब्द होता है निकेतन। तो ऑप्शन नंबर वी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे, निकेतन आपका सही आंसर हो जाएगा, option number V. So next question देखेगा। क्वेश्चन क्या, हरिण का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? विहिक, खग, हंस, मृग। हरिण का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। देखिए, हरिण का पर्यायवाची शब्द होता है मृग। क्या होगा? मृग। ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि उपकार का विलोम शब्द क्या होता है? प्रतिकार, परोपकार, अपकार, अनुपकार। उपकार का विलोम शब्द क्या होता है ये आपको बताना है, जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। उपकार का विलोम शब्द क्या होगा? उपकार का विलोम शब्द क्या होगा? तो उपकार का विलोम शब्द होता है अपकार, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, सेशन को शेयर कर दीजिए एक बार आप लोग और वीडियो को लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आगत का विलोम शब्द क्या होगा? अनागत, विगत, स्वागत, विरत। आगत का विलोम शब्द क्या होता है ये आपको बताना है, जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। आगत का विलोम शब्द होता है अनागत। तो ऑप्शन नंबर ए जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चन क्या है, सापेक्ष का विलोम शब्द क्या होता है? आपेक्ष, निरपेक्ष, असापेक्ष या कुसापेक्ष। सापेक्ष का विलोम शब्द क्या होगा? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। सापेक्ष का विलोम शब्द होता है निरपेक्ष, यानी कि ऑप्शन नंबर वी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? स्मरण का विलोम शब्द क्या होगा? भूलना, अस्मरण, विस्मरण, सुस्मरण। स्मरण का विलोम शब्द क्या होगा? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। स्मरण का विलोम शब्द क्या होगा? तो स्मरण का विलोम शब्द होता है विस्मरण। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चन क्या है? अथ का विलोम क्या होता है? अथ का विलोम शब्द होता है इति। क्या होगा? इति। तो ऑप्शन नंबर डी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, सेशन को शेयर कर दीजिए, वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखा, निम्नलिखित वाक्यों वाक्यांशों के लिए एक शब्द बताइए जिसमें संदेह ना हो को क्या कहते हैं? संदिग्ध, असंदिग्ध, चिंतनीय, विचारणीय। जिसमें संदेह ना हो को क्या कहते हैं यह आपको बताना है। देखिए, जिसमें संदेह ना हो उसको कहते हैं असंदिग्ध। क्या कहेंगे? असंदिग्ध। तो ऑप्शन नंबर we जो है आपका बिल्कुल सही आंसर। जिस पर मुकदमा चल रहा हो उसे क्या कहते हैं? चोर, अपराधी, अभियुक्त, प्रतिवादी। जिस पर मुकदमा चल रहा हो उसको क्या कहते हैं? जिस पर मुकदमा चल रहा उसको कहते हैं अभियुक्त। क्या कहते हैं? अभियुक्त। तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? जो आंखों के सामने हो उसे क्या कहते हैं? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रत्यक्ष, परोक्ष, अप्रत्यक्ष, विलुप्त। जो आंखों के सामने हो उसको क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं प्रत्यक्ष, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन क्या है? जंगल में लगी आग को क्या कहते हैं? बड़वानल, दावानल, वीरांगनी, जठराग्नि। जंगल में लगने वाली आग को क्या कहते हैं? जंगल में लगने वाली आग को कहते हैं दावानल, यानी कि ऑप्शन नंबर we जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? जो कानून के विरुद्ध हो उसे क्या कहते हैं? अनियमित, अतिरिक्त, असंभव, अवैध। जो कानून के विरुद्ध हो उसे क्या कहते हैं भाई? तो उसे हम कहते हैं अवैध, यानी ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। क्वेश्चन क्या है? मोहन को हिंदी पढ़नी है इसलिए वह शास्त्री जी के यहाँ गया। कौन सा वाक्य है? मिश्र वाक्य, संयुक्त वाक्य, सरल वाक्य या कठिन वाक्य? मोहन को हिंदी पढ़नी है इसलिए वह शास्त्री के यहाँ गया, कौन सा वाक्य है? तो इसमें हो जाएगा संयुक्त वाक्य। तो ऑप्शन नंबर we जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन क्या है गाइस? सत्य बोलो परंतु कटु सत्य ना बोलो, किस प्रकार का वाक्य है? सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, उपवाक्य या लघु वाक्य? सत्य बोलो परंतु कटु सत्य न मत बोलो, किस प्रकार का वाक्य है? तो ये हो जाएगा संयुक्त वाक्य। तो ऑप्शन नंबर we जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, सो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि आरबी भाव का सही विपरीत अर्थक शब्द क्या होगा? ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में इसका आंसर। सभी लोग आंसर बताते हुए चलेंगे, परीक्षा में छपने वाला क्वेश्चन। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे, आरबी भाव का विपरीत अर्थक शब्द क्या होगा?
तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। आविर्भाव का सही विपरीत अर्थक शब्द होता है तिरोभाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उन्मूलन का सही विपरीत अर्थक शब्द क्या होता है? आरोपण, प्रत्यारोपण, निरूपण या रोपण। उन्मूलन का सही विपरीत अर्थक शब्द क्या होगा ये आपको बताना है। तो उन्मूलन का सही विपरीत अर्थक शब्द होता है रोपण। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर डी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। सो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, बाघ और बकरी एक घाट पानी पीती हैं, शुद्ध वाक्य चुनिए। बाघ और बकरी एक घाट पानी पीती हैं, यानी बाघ और बकरी एक घाट पर पानी पीते हैं, या बाघ और बकरी एक घाट पानी पीते हैं, बाघ और बकरी एक घाट पानी पीती हैं, बाघ और बकरी एक घाट पानी पीते हैं। तो चार ऑप्शंस आपके सामने हैं और आपको यह बताना है कि इसमें शुद्ध वाक्य कौन सा होगा। तो इसमें जो आपका ए वाला ऑप्शन जो है ना, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। बाघ और बकरी एक घाट पर पानी पीते हैं ना, तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सेशन को शेयर कर दीजिए एक बार और वीडियो को लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक गाय, दो घोड़े और एक बकरी मैदान में चर रहे हैं, शुद्ध वाक्य चुनिए। तो यहां पर आपको शुद्ध वाक्य की पहचान करनी, तो सोच समझ कर आंसर दीजिएगा सभी बच्चे। तो इसमें जो आपका सी वाला ऑप्शन जो है ना, सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एक गाय, दो घोड़े और एक बकरी मैदान में चर रही हैं, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। सो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि मैं आपकी श्रद्धा करता हूं, शुद्ध वाक्य चुनिए। मैं आपकी श्रद्धा करता हूं, शुद्ध वाक्य आपको चुनना है इसमें से। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। मैं आप पर श्रद्धा रखता हूं, ये होगा ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, घनिष्ठ की शुद्ध वर्तनी क्या होगी? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसमें देखिए घनिष्ठ जो है ना, घनिष्ठ की शुद्ध वर्तनी ये होगी, घनिष्ठ। ऑप्शन नंबर we जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। क्वेश्चंस बहुत ही अच्छे लेवल के हैं, पूरा टेस्ट लगाकर जाइएगा आप लोग। शुद्ध शब्द चुनिए। औद्योगिक की शुद्ध वर्तनी क्या होगी ये आपको बताना है। औद्योगिक की शुद्ध वर्तनी क्या होगी, जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, औद्योगिक ऐसे लिखा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। जंगल में लगने वाली आग को एक शब्द के क्रम में सही विकल्प चुनिए। जंगल में लगने वाली आग को क्या कहते हैं? अनल, दावानल, जठरानल, वडवानल। जंगल में लगने वाली आग को क्या कहते हैं? तो जंगल में लगने वाली आग को कहते हैं दावानल। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफी बार ये सभी उत्तर प्रदेश की परीक्षाओं में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन क्या है, जहां लोगों का मिलन हो डैश एक शब्द के लिए एक के क्रम में सही विकल्प चुनिए। जहां लोगों का मिलन हो एक शब्द के क्रम में सही विकल्प चुनिए।
जहां लोगों का मिलन हो, सम्मेलन एक शब्द क्रम में हो जाएगा आपका। जहां लोगों का मिलन हो उसको क्या कहते हैं? सम्मेलन। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चन है गाइस, किसी प्रतियोगिता में विजयी होने पर दिया जाता है, उपयुक्त शब्द का चयन करें। किसी प्रतियोगिता में विजयी होने पर क्या दिया जाता है? पुरस्कार या पारितोषिक, उपहार या प्रेमोपहार। किसी प्रतियोगिता में विजयी होने पर क्या दिया जाता है ये आपको बताना है। तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, पारितोषिक। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि सांख्य भाव मिश्रित अनुराग को कहते हैं, उपयुक्त शब्द का चयन करें। प्रेम, स्नेह, सांख्य भाव, प्रणय। सांख्य भाव मिश्रित अनुराग को कहते हैं, उपयुक्त शब्द का चयन करना है आप लोगों को, सोच समझकर आंसर दीजिएगा। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएं, इसको कहते हैं स्नेह। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, क्वेश्चन क्या है? कुसंगति के कारण चरित्र पर दोष लगना, उपयुक्त शब्द का चयन करें। कुसंगति के कारण चरित्र पर दोष लगना, उपयुक्त शब्द का चयन करना है आप लोगों को, तो सोच समझ कर आंसर दीजिएगा सभी बच्चे। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, कलंक आपका सही आंसर हो जाए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, शस्त्र क्या है? डैश उपयुक्त शब्द का चयन करें। शस्त्र क्या है? वह हथियार जो फेंक कर चलाया जाता है, वी है वह हथियार जो हाथ में थाम कर चलाया जाता है, सी है एक तरह की विद्या, डी है इनमें से कोई नहीं। शस्त्र क्या है? देखिए शस्त्र, शस्त्र जो है ना वह हथियार जो हाथ में थाम कर चलाया जाता है। ऑप्शन नंबर वी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। क्वेश्चंस क्या है? जिसमें संसार के प्रति मोह ना रहा हो, उपयुक्त शब्द का चयन करें। जिसमें संसार के प्रति मोह ना रहा हो, उपयुक्त शब्द का चयन करना है आप लोगों को। तो वीतरागी, वीतरागी ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चन क्या है? जो कभी बूढ़ा ना हो, उपयुक्त शब्द का चयन करें। अमर, अजर, सदाबहार, तरुण। जो कभी बूढ़ा ना हो, उपयुक्त शब्द का चयन करना है आप लोगों को। तो जो कभी बूढ़ा ना हो उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं अजर। तो ऑप्शन नंबर वी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ये वाला क्वेश्चन देखिए छूट गया है, फिफ्टी फोर, फिफ्टी फाइव पे आते हैं सीधे हम। क्वेश्चन क्या है? खेत का सही तत्सम शब्द चुनिए। खेत का तत्सम शब्द क्या होता है? खलियान, क्षेत्र या क्षेत्र या इनमें से कोई नहीं। जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। तो खेत का तत्सम शब्द होता है क्षेत्र। ऑप्शन नंबर वी जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। घोटक का सही तद्भव रूप क्या होता है? घोटक का सही तद्भव शब्द क्या होता है? गधा, घोड़ा या धड़ा या इनमें से कोई नहीं।
घोटक का सही तद्भव शब्द क्या होगा? तो जो भी अभ्यर्थी ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। घोड़ा आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर we. Session को शेयर कर दीजिए एक बार और वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। चौकी का तत्सम शब्द क्या होगा भाई? चौपाया या चतुष्पथ या चतुर्पादिका या चतुष्कोण। चौकी का तत्सम शब्द क्या होगा? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, चतुर्पादिका। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। क्वेश्चन है सूचिका का तद्भव शब्द क्या होगा? सूचना, सुई, क्रम संख्या, इनमें से कोई नहीं। सूचिका का तद्भव शब्द क्या होगा? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। सूचिका का तद्भव शब्द होता है सुई। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे। क्वेश्चन का त्वरित का तद्भव शब्द क्या होता है? शीघ्र, तुरंत, तुरंत, ए सी दोनों। देखिए त्वरित का तद्भव शब्द क्या होता है? शीघ्र और तुरंत, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है, सॉरी डी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए गद्यांश आ गया। गद्यांश को करने के लिए इसका करने का तरीका क्या है? गद्यांश को करने का तरीका एक ही है। सबसे पहले आप गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए। गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ने के बाद ही आप क्वेश्चंस आपके मन में आ जाएंगे अपने आप। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर के लिए दिए गए चार विकल्पों में से उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। वैज्ञानिक प्रयोग की सफलता ने मनुष्य की बुद्धि का अपूर्व विकास कर दिया है। द्वितीय महायुद्ध में एटम बम की शक्ति ने कुछ क्षणों में ही जापान की अजय शक्ति को पराजित कर दिया। इस शक्ति की युद्धकालीन सफलता ने अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस आदि सभी देशों को ऐसे सशस्त्रों के निर्माण की प्रेरणा दी कि सभी भयंकर और सर्वविनाशकारी शस्त्र बनाने लगे। अब सेना को पराजित करने तथा शत्रु देश पर पैदल सेना द्वारा आक्रमण करने के लिए शस्त्र निर्माण के स्थान पर देश के विनाश करने की दिशा में सशस्त्र बनाने लगे। इन हथियारों का हथियारों का प्रयोग होने पर शत्रु देशों की अधिकांश जनता और संपत्ति थोड़े समय में ही नष्ट नष्ट की जा सकेगी। चूंकि ऐसे सशस्त्र प्राय सभी स्वतंत्र देशों के संग्रहालयों में कुछ ना कुछ आ गए हैं, अतः युद्ध की स्थिति में इनका प्रयोग भी अनिवार्य हो जाएगा, जिससे बड़ी जनसंख्या प्रभावित हो सकती है। इसलिए निशस्त्रीकरण की योजनाएं बन रही हैं। सशस्त्रों के निर्माण की जो प्रक्रियाएं अपनाई गई उसी के कारण आज इतने उन्नत सशस्त्र बन गए हैं, जिनके प्रयोग से व्यापक विनाश आशंका दिखाई पड़ता है। अब भी परीक्षणों की रोकथाम तथा बने शस्त्रों का प्रयोग करने के मार्ग खोजे जा रहे हैं। इन प्रयासों के मूल भयंकर आतंक और विश्व विनाश का भय कार्य कर रहा है। अब इसमें क्या पूछा जा रहा है कि इस गद्यांश का मूल तथ्य जो है वो क्या है? आतंक और सर्वनाश का भय, विश्व में सशस्त्रों की होड़, द्वितीय विश्व युद्ध की विभीषिका, निशस्त्रीकरण और विश्व शांति। तो मैंने आप लोगों को क्या बोला था कि जब आप गद्यांश को पढ़ेंगे तो आंसर आपके मन में ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, भयंकर विनाशकारी आधुनिक सशस्त्रों को बनाने की प्रेरणा किसने दी? अमेरिका ने, अमेरिका की विजय ने, जापान पर गिराए गए अणुबम ने, बड़े देशों की प्रतिस्पर्धा ने।
जापान पर गिराए गए अणु बम ने इसकी प्रेरणा दी थी। ऑप्शन नंबर सी जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो पहला परमाणु बम किस देश पर गिराया गया था और कहाँ, किस राज्य में गिराया गया था? जापान तो आपको पता चल गया, लेकिन ये परमाणु बम कहाँ पर गिराया गया था, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। एटम बम की अपार शक्ति का प्रथम अनुभव कैसे हुआ? जापान में हुई भयंकर विनाश लीला, जापान की अजय शक्ति की पराजय से, अमेरिका, रूस, ब्रिटेन और फ्रांस की प्रतिस्पर्धा से, अमेरिका की विजय से। जापान में हुई भयंकर विनाश लीला से। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चन क्या है, बड़े बड़े देश आधुनिक विनाशकारी शस्त्र क्यों बना रहे हैं, इसका कारण क्या है? पारस्परिक भय के कारण। तो ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। क्वेश्चन है हमारा, आधुनिक युग भयंकर व विनाशकारी होते हैं क्योंकि? आधुनिक युग भयंकर व विनाशकारी होते हैं, क्या कारण है इसका? अधिकांश जनता और उनकी संपत्ति नष्ट हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर we जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? हिंदी भाषा जो है ये किस लिपि में लिखी जाती है? सौराष्ट्री, गुरुमुखी, देवनागरी या ब्राह्मी? हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है ये आपको बताना है। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर सी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में कौन स्वर नहीं है? आ, उ, ए या या? निम्नलिखित में कौन स्वर नहीं है ये आपको बताना है। तो इसमें देखिए जो आपका डी वाला ऑप्शन जो है आपका या, ये स्वर नहीं है। सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं? पांच, छह, सात या आठ? सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं ये आपको बताना है। तो देखिए सर्वनाम जो है ना कुल छह प्रकार के होते हैं। तो ऑप्शन नंबर we जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? तेज, बुद्धिमान, मीठा या पहला? कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है ये आपको बताना है। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर ए की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। तेज जो है आपका ये क्रिया विशेषण शब्द हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, सदा एक वचन में प्रयुक्त होने वाला शब्द क्या है? पौधा, पुस्तक, सहायता या लड़का? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, सहायता जो है ना ये एक वचन में प्रयुक्त होने वाला शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भूत का संधि क्या होगा? जल्दी से आंसर दीजिए सभी बच्चे। तो जो भी बच्चे ऑप्शन नंबर वी की ओर जा रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, भूधन उर्फ, ऑप्शन नंबर वी। हथियाना में कौन सी क्रिया है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रेरणात्मक, संयुक्त, अनुकरणात्मक, नाम धातु। हथियाना में कौन सी क्रिया ये आपको बताना है, तो इसमें हो जाएगी नाम धातु क्रिया। ऑप्शन नंबर डी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उच्चारण का संधि विच्छेद क्या होगा? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उत धन चारण, ये आप आसानी से कर सकते हैं और इसमें व्यंजन संधि हो जाएगी, ये भी आपको ध्यान में रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा सभी बच्चे, वा का उच्चारण स्थान है दंत, होष्ट, दंतोष्ट या कंठोष्ट। कंठ से बोला जाएगा, दंत से बोला, होष्ट से बोला, दंत से बोला जाएगा। वा का उच्चारण स्थान क्या होगा? दंतोष्ट, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। राम ने खाना खाया में खाया होगा में कौन सी क्रिया है? राम ने खाना खाया होगा, राम ने खाना खाया में, राम ने खाना खाया, यह आपको बताना है, तो इसमें कौन सी क्रिया हो जाएगी? संदिग्ध भूत, ऑप्शन नंबर we correct हो जाएगा। नीचे दी गई पंक्तियों में पहली और अंतिम पंक्ति को क्रमशः एक और छह में संख्या दी गई, बीच में चार वाक्यों को क्रम में लगाएं जिसके अर्थ में पूर्ण वाक्य बन सके। तो इसमें देखिए आपका जो सी वाला ऑप्शन जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। इसमें देखिए पहले का क्या आ जाएगा, वाह भौगोलिक सीमा में, भौगोलिक सीमा में एक राष्ट्रीय चेतना, एक राष्ट्रीय चेतना लेकर रहने वाले व्यक्तियों की समिष्ट ही, तो ऐसे आप व्यवस्थित कर सकते हैं। तो इसमें आप लोगों ने हिंदी के कुल 75 क्वेश्चंस देखे हैं। 75 में आप, आप लोगों ने अगर 70 क्वेश्चंस सही बनाए होंगे तो आप लोग समझ लीजिएगा कि जो जनरल हिंदी की तैयारी है आप लोगों की वो काफ़ी हद तक अच्छी है। ठीक है, समय आप लोगों के पास सिर्फ 24 दिन का बचा हुआ है। काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे कि क्या एग्जाम डेट आगे बढ़ेगी, तो अभी कोई चांस नहीं है कि आपकी एग्जाम डेट जो है वो आगे बढ़ेगी। अभी ये मान के चलिए कि 18 फरवरी को ही आप लोगों का एग्जाम आयोजित किया जाएगा। समय आप लोगों के पास बहुत ही कम बचा हुआ है, तो पढ़ाई में लग जाइए। अगर आपका सपना पुलिस में जाने का है, अगर आपको वर्दी चाहिए तो आपको मेहनत तो करनी ही पड़ेगी। रिवीजन पर सबसे ज़्यादा फोकस कीजिए और प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।